हेलो दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में मैं Choco milk shake series का फाइनल एपिसोड एक्सप्लेन करने वाली हूँ। और फाइनल एपिसोड के एक्सप्लेनेशन में लेट होने का रीज़न ये है कि इसके फाइनल एपिसोड के रिलीज़ करने में थोड़ा डिले कर दिया गया था। तो जैसे ही फाइनल एपिसोड आई, मैंने इसके एक्सप्लेनेशन आप तक पहुँचाने के बारे में सोचा। सीरीज़ का लीड कैरेक्टर Jung Woo, उसके दो पेट थे, चोको और Milk, यानी कि एक डॉग और एक बिल्ली। एक एक्सीडेंट में उसने दोनों को खो दिया था, पर वो दोनों Jung Woo के लिए फिर से इंसान बनकर वापस आए, साथ में ढेर सारी खुशियां भी, लेकिन बस कुछ ही टाइम के लिए, और फिर से वापस हेवन में चले गए। उनके जाने के बाद Jung Woo एक बार फिर से उदास हो गया। लाइफ पहले जैसे बोरिंग हो गई, हर रोज की तरह अंकल के बार और फिर घर। Jung Woo ने बहुत मिस करने लगा Milk की वो शरारतें, ऊन के धागों के साथ खेलना और Choco का उसकी केयर करना कि Jung Woo को चॉकलेट Milk बहुत पसंद है। ये सब Jung Woo मिस करने लगा। इन्हीं सब ख्यालों में वो इतना खो जाता कि उसे होश ही नहीं रहता, ये सब उसकी बस इमेजिनेशन है। अंकल भी उसके फीलिंग्स को समझ गए कि वो Choco और Milk को बहुत मिस कर रहा है। उसने इस बारे में Jung Woo से पूछा भी, पर Jung Woo ने डिनाई कर दिया और दिखावटी स्माइल के साथ खुद को नॉर्मल दिखाने की कोशिश करने लगा। लेकिन अंकल इसे अच्छे से समझ रहे थे, Jung Woo अगर ये इतना मुश्किल हो रहा है तो होल्ड मत करो, अपनी तकलीफ शेयर करो। बाय द वे वो दोनों ठीक तो है ना? लेकिन Jung Woo क्या बताए उन दोनों के बारे में, उसे खुद भी नहीं मालूम कि दोनों कैसे हैं। Jung Woo काफ़ी उदास हो गया। दिन बीतने के साथ उनकी यादें और ताज़ी होती चली गई। Jung Woo के दिमाग में ख्याल भी आया कि आखिर उसने उन दोनों को जाने क्यों दिया, पर उन्हें रोकना भी तो सही नहीं था। और Jung Woo समझ रहा था कि उसे खुश रहना होगा, यही तो Choco और Milk भी चाहते हैं। Jung Woo के अंकल ने एक नया डिश बनाया और Jung Woo को टेस्ट करने के लिए बोला। Jung Woo को डिश डिलीशियस लगा, लेकिन अंकल सेटिस्फाइड नहीं हुए। बस डिलीशियस लगा तुम्हें? Jung Woo बोलने लगा, नहीं बहुत ज़्यादा डिलीशियस है। अंकल को Milk की याद आ गई। वो बोलने लगे, Milk टेस्ट के बारे में बहुत अच्छे से बताता है, अगर वो आएगा तो मैं उसे ये सारा खाना टेस्ट करवाऊंगा। Jung Woo भी हंसने लगा क्योंकि Milk अगर इतना खाएगा तो उसका पेट ही फट जाएगा। अंकल ने Jung Woo से पूछा कि काम के बाद वो क्या करेगा, और Jung Woo का जवाब हमेशा की तरह एक ही था, मैं इसके बाद ड्रिंक करूंगा। लेकिन Choco और Milk Jung Woo की यादों से जाने का नाम ही नहीं ले रहे थे। Jung Woo सोचने लगा कि काश Choco वापस आ जाता और इस बार वो सबसे पहले दौड़कर Choco को हग कर लेता। लेकिन ऐसे बातों के लिए बस उम्मीद करना ही पॉसिबल है। Choco Milk की यादों के साथ Jung Woo ने बहुत दिन बिता दिए, लगभग दो विंटर पार हो गए। अभी भी Jung Woo का सेम ही हाल था, लेकिन जब वो घर से निकला तो उसे Choco की प्रेजेंस महसूस हुई। उसे ऐसा लगा अभी अभी Choco उस झूले पर बैठा था। Jung Woo तुरंत भागते हुए उस जगह पर पहुंचा जहां उसे पिछले बार Choco Milk फर्स्ट टाइम मिले थे, और वहां Jung Woo को वो चीज़ दिख गया जिसकी उसे उम्मीद थी, यानी कि रियल Choco उसके सामने खड़ा था। उसने Jung Woo को बोला, मैं थोड़ा लेट हो गया ना Jung Woo। Jung Woo तो बहुत खुश हो गया, उसे अपनी आंख और कानों पर भरोसा नहीं हुआ। उसने तुरंत Choco को हग कर लिया।
चोको भी हैप्पी। Jung Woo बोलने लगा, चोको मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। चोको का भी यही कहना था और फिर दोनों एक दूसरे को किस करने लगे। फिर Jung Woo ने चोको से पूछा, इस बार फिर से तुमने वापस आने के लिए अपनी लाइफ रिस्क में डाल दी और इस बार कितने दिनों के लिए आए हो? चोको हंसने लगा, हाँ फर्स्ट वाला थोड़ा हार्ड था लेकिन सेकंड वाला इजी था और यहाँ फिर से आने के लिए तो मैं आंख बंद करके भी हेल और हेवन के रास्ते को पार कर सकता हूँ। वैसे इस बार मैं हंड्रेड डेज के लिए वापस आया हूँ। Jung Woo खुश क्योंकि इस बार चोको उसके एक्सपेक्टेड डेज से भी ज़्यादा दिनों के लिए आया। फिर उसने मिल्क के बारे में पूछा, वो नहीं आया क्या? चोको ने उसे बताया कि मिल्क भी उसके साथ ही आया है। Jung Woo पूछने लगा, तो फिर कहाँ है वो? और मिल्क तो सीधे अंकल के पास आया था। अंकल भी अचानक से उसे देखकर हैरान हो गए, तुम यहाँ कैसे? लेकिन मिल्क ने कोई रिप्लाई नहीं दिया और सीधे अंकल को किस करने लगा। अंकल भी उसे किस करने लगे। मिल्क फिर उनसे उनका हाल पूछने लगा और अंकल का हाल भी कहाँ ठीक ठाक था। मिल्क बोलने लगा, अब से आपको अच्छा फील होगा। अंकल भी हाँ बोलने लगे। मिल्क को अब थोड़ा एम्बेरस फील हो रहा था। उसने अंकल को दूर हटा दिया। अंकल भी हंसने लगे, मतलब अब भी कुछ भी चेंज नहीं हुआ, सब पहले जैसा ही है। मिल्क ने उनसे काम के बारे में पूछा, उन्होंने बैलेंस कैसे किया? अंकल ने बताया ठीक ठाक था सब। अगली सुबह एक पैक किस के साथ चोको ने Jung Woo को जगाया। Jung Woo बोलने लगा, मेरी आंखें खुलने के बाद भी तुम यहीं हो, मतलब ये मेरा ड्रीम नहीं बल्कि तुम रियल में वापस आ गए हो। चोको फिर उसे किस करने लगा। Jung Woo भी काफी खुश हो गया और इस तरह से एक बार फिर चोको और मिल्क Jung Woo की लाइफ में हंड्रेड डेज के लिए वापस आ गए। पिछले बार तो वो Jung Woo की खुशी के लिए आए थे, पर इस बार वो अपनी हैप्पीनेस के लिए वापस आए, यानी कि चोको वापस आया Jung Woo के लिए और मिल्क अंकल के लिए। चारों ने अब बार में एक साथ मिलकर काम करना शुरू कर दिया, लेकिन वहां दो लड़कियां आई। वो दोनों चारों हैंडसम को एक साथ देखकर हैरान हो गई। और इस तरह से इनकी कहानी का एंड नहीं बल्कि ये एक नई शुरुआत हुई। तो इसी के साथ Choco milk shake series का फाइनल एपिसोड यानी कि इस सीरीज का एंड यही होता है। एक्सप्लेनेशन आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। And thank you so much guys for watching the video. Video पसंद आया हो तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care दोस्तों।